Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Bolly trend की एक और नई और फ्रेश वीडियो पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सन उन्नीस सौ पंचानवे में रिलीज हुई मिथुन चक्रवर्ती की फिल्म दी डॉन, अजय देवगन की फिल्म हकीकत और सलमान खान की फिल्म वीरगति के बारे में, और साथ साथ जानेंगे इन तीनों फिल्मों के बजट के बारे में, Box Office collection के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, और अंत में देखेंगे कि इन तीनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म ने किया था बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कलेक्शन और कौन सी फिल्म बनी थी बॉक्स ऑफिस किंग। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं अजय देवगन सर की फिल्म हकीकत की बजट और Box Office collection के बारे में। दोस्तों फिल्म हकीकत एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी जिसे रिलीज किया गया था उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे को, और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था कुक्कू कोहली ने और वही प्रोड्यूस किया था एन आर पचासिया ने। और इस फिल्म की कहानी को लिखा था राजीव कौल और प्रफुल्ल पारेख ने, और वही इस फिल्म के डायलॉग लिखे थे तनवीर खान ने। दोस्तों इस फिल्म में लीड रोल में नजर आए थे अजय देवगन, तब्बू, अमरीश पुरी, अरुणा ईरानी, रमी रेड्डी, जॉनी लीवर और हिमानी शिवपुरी। और दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के म्यूजिक के बारे में तो दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दूं कि इस फिल्म के म्यूजिक को दिलीप सेन और समीर सेन ने कंपोज किया था। और इस फिल्म के म्यूजिक एल्बम में सारे वर्जन को मिलाकर कुल सात गाने रखे गए थे जिसे दर्शकों ने उस समय काफ़ी पसंद किया था। और दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के रेटिंग के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म को आईएमडीबी की तरफ से 7.8 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिला था। और अगर बात करें इस फिल्म के बजट के बारे में तो दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दूं कि इस फिल्म को बनवाने के लिए उस समय करीब चार करोड़ रुपए का खर्च आया था। और इस फिल्म ने अपने पहले दिन पर कमाए थे साठ लाख और वही पहले हफ्ते पर एक करोड़ अस्सी लाख रुपए का कलेक्शन किया था। और इस तरह से इस फिल्म ने इंडिया में से कमाए थे सात करोड़ और पूरी वर्ल्ड में ग्यारह करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। और अजय देवगन सर की ये फिल्म उस साल की एलेवेंथ हाईएस्ट ग्रोसिंग फिल्म बनी थी। और दोस्तों अब हम आपको बताएंगे सलमान सर की फिल्म वीरगति के बजट और Box Office collection के बारे में। दोस्तों फिल्म वीरगति जो कि एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और इस फिल्म को रिलीज किया गया था उनतीस सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को। और इस फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था के के सिंह ने और इस फिल्म की कहानी को भी के के सिंह ने ही लिखा था। इस फिल्म में लीड रोल में नजर आए थे सलमान खान, पूजा डडवाल, दिव्या दत्ता, अतुल अग्निहोत्री, हिमानी शिवपुरी, फरीदा जलाल और रोहिणी हट्टंगड़ी। और अगर दोस्तों बात करें इस फिल्म के म्यूजिक के बारे में तो दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दूं कि इस फिल्म के म्यूजिक को कंपोज किया था आदेश श्रीवास्तव ने। और इस फिल्म के म्यूजिक एल्बम में सारे वर्जन को मिलाकर कुल छह गाने रखे गए थे जिसे लोगों ने कुछ खास पसंद नहीं किया। और दोस्तों इस फिल्म को आईएमडीबी की तरफ से 4.6 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिला था। और अगर दोस्तों बात करें इस फिल्म के बजट के बारे में तो दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दूं कि इस फिल्म को बनवाने के लिए उस टाइम करीब चार करोड़ रुपए का खर्चा आया था। और इस फिल्म ने अपने पहले दिन पर कमाए थे अट्ठावन लाख और वही पहले हफ्ते पर कमाए थे एक करोड़ दस लाख। और इस तरह से इस फिल्म ने इंडिया में से कमाए थे पाँच करोड़ और पूरे वर्ल्ड में नौ करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। और सलमान सर की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हुई थी।
और दोस्तों अब हम आपको बताएंगे मिथुन चक्रवर्ती साहब की फ़िल्म दी डॉन के बजट और Box Office Collection के बारे में। दोस्तों फ़िल्म दी डॉन एक एक्शन क्राइम ड्रामा फ़िल्म थी जिसे रिलीज किया गया था अट्ठाईस अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था फारूक सिद्दीकी ने और वही प्रोड्यूस किया था सलीम ने। और इस फिल्म की कहानी को लिखा था आनंद एस वर्धन ने। इस फिल्म में लीड रोल में नजर आए थे मिथुन चक्रवर्ती, सोनाली बेंद्रे, जुगल हंसराज, आसिफ शेख, प्रेम चोपड़ा, कादर खान, राजा मुराद और सदाशिव अमरापुरकर। और दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के म्यूजिक के बारे में तो इस फिल्म के म्यूजिक को कंपोज किया था दिलीप सेन और समीर सेन ने। और इस फिल्म के म्यूजिक एल्बम में टोटल सारे वर्जन को मिलाकर कुल छह गाने रखे गए थे जिसे दर्शकों ने कुछ खास पसंद नहीं किया था। दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के बजट के बारे में तो आपको जानकारी के लिए बता दूं कि इस फिल्म को बनवाने के लिए उस टाइम पर करीब दो करोड़ रुपए का खर्चा आया था। और इस फिल्म ने अपने पहले दिन पर कमाए थे अड़तीस लाख और वही पहले हफ्ते पर कमाए थे एक करोड़ आठ लाख। और इस तरह से इस फिल्म ने इंडिया में से कमाए थे तीन करोड़ और पूरे में पाँच करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। और मिथुन चक्रवर्ती साहब की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप हुई थी। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस तरह की रोचक जानकारी पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।